हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका ABC ACADEMY पर। फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में भी आप 67वीं bpsc और cdpo के लिए टॉप 30 क्वेश्चन देख रहे हो। हर एक क्वेश्चन के साथ उसके बारे में कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट बताया गया है, उसे आप ध्यान से सुनिए, समझिए। कोशिश करिएगा 22 या 23 प्लस मार्क्स लाने का। हर एक सवाल को काफ़ी सोच विचार कर ही इस क्लास में इंक्लूड किया गया है। देखिएगा हर एक सवाल को ध्यान से। सबसे पहला सवाल है, कह रहा है कि कुषाण शासक कनिष्क बौद्ध धर्म की किस शाखा का अनुयायी था? महायान हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, फर्स्ट वाला बहुत इजी है, महायान शाखा से था। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, महाबलीपुरम में रथ मंदिरों का निर्माण किस वंश के शासकों द्वारा किया गया था? देखिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर आपका डी सही जवाब हो जाएगा, पल्लवों के द्वारा किया गया था। समझिएगा, पल्लवों के द्वारा महाबलीपुरम में रथ मंदिर का निर्माण कराया गया था। और यहाँ पे एक बात ध्यान रखिएगा कि सबसे बड़ा अगर पूछे तो धर्मराज, सबसे बड़ा अगर पूछता है तो यहाँ पे लिखा जा रहा है, देख लीजिएगा धर्मराज। और अगर सबसे छोटा पूछे तो द्रौपदी है, द्रौपदी रथ जो है ये द्रौपदी रथ वहाँ पे आ, मतलब है, ये ध्यान रखिएगा, रथ के बारे में भी पूछता है। और एक बात समझ लीजिएगा कि स्टार्टिंग में इस शहर को मामल्लपुरम भी कहा जाता था। अगर आपसे पूछ ले कि मामल्लपुरम किस रज, किस जगह को कहा जाता था तो महाबलीपुरम को पहले कहा जाता था, ध्यान रखिएगा इस बात का। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है कि लखनऊ पैक्ट जो कि 1916 में हुआ था कि के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है, आपको बताना है। आप चाहें तो सवाल को यहाँ पे वीडियो को रोक लीजिएगा, सवाल को अच्छे से पढ़िए, समझिए। देखिए यहाँ पे जो भी बात दिया हुआ है ना, ये सारा का सारा सही है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर आपका ई हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं, यानी कि कोई गलत नहीं है। देखिए यह पहला अवसर था जब मुस्लिम लीग और कांग्रेस का अधिवेशन एक साथ हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, इसमें कांग्रेस के नरमपंथी और जो ये वामपंथी दल थे, इन ये गरमपंथी यहाँ पे होगा, ठीक है, गरमपंथी दल जो थे, इन इन दोनों का मतलब सम्मेलन हुआ था। नेक्स्ट है कि इसमें मुस्लिम लीग और कांग्रेस के बीच समझौता हुआ था, यह भी सही है। नेक्स्ट है कि कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता अंबिका चरण मजूमदार ने और मुस्लिम लीग की अधिवेशन की जो अध्यक्षता है वो मोहम्मद अली जिन्ना ने किया था। तो ये भी पॉइंट यहाँ पे सही है। तो चारों पॉइंट आपका यहाँ पे बिल्कुल सही दिया हुआ है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। कह रहा है कि नवीनतम खोजों के अनुसार सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा जो नगर है वो कौन सा है? देखिए यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही जवाब, राखीगढ़ी, जो कि कहाँ पर है अगर यह पूछ ले तो हरियाणा, आपको ध्यान रखना है। सिंधु घाटी सभ्यता का ये सबसे बड़ा जो है स्थल है, ठीक है, घग्गर नदी के तट पर है ये। और अगर पूछे कि इसकी खोज कब हुई थी तो यह भी आप जान लीजिए, खोज भी पूछता ही है, तो 1969 में खोज हुई थी। और किसने किया था यह अगर पूछ ले तो उनका नाम है सूरज भान, ठीक है, सूरज भान नाम आपको ध्यान रखना है, इन्होंने खोज किया था। और ये पता होना चाहिए कि सिंधु घाटी जो है, सिंधु घाटी की जो सभ्यता है वो कांस्य युगीन सभ्यता थी। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, कह रहा है कि पुस्तक द स्पिरिट ऑफ इस्लाम के लेखक कौन है? ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा, ये सैयद अमीर खान नाम है उनका। समझ लीजिएगा क्या है इस किताब में, तो द स्पिरिट ऑफ इस्लाम किताब जो है ये सैयद अमीर अली द्वारा लिखा गया है। इस पुस्तक में ये मोहम्मद अली के जीवन और इस्लाम के राजनीतिक, सांस्कृतिक, साहित्यिक हो गया, फिर आपका ये वैज्ञानिक है, दार्शनिक है और ये सामाजिक इतिहास जो है, इन सारे फैक्ट के बारे में उसमें दिखाया गया है, दर्शाया गया है। ध्यान रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे डी है सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का औष्णिक नेशनल पार्क स्थित है, आपको बताना है कि ये कहाँ पर है। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा सही जवाब, कच्छ में है। कच्छ कहाँ पर? तो गुजरात राज्य में है। अगर पूछे कि इसकी स्थापना कब हुई थी तो उन्नीस सौ बिरासी आपको ध्यान रखना है। जो यहाँ पे आपको ईयर बताया जा रहा है आप उसे याद करने की कोशिश करिए, एग्जाम में पूछता ही पूछता है। और एक बात समझेंगे कि भारत का सबसे पहला ये समुद्री राष्ट्रीय उद्यान है जिसकी स्थापना कब हुई थी तो उन्नीस सौ बिरासी में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण की स्थापना कब की गई थी? ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे सी हो जाएगा सही जवाब, 18 अक्टूबर 2010 को हुई थी। ध्यान रखिएगा। अगर पूछ ले कि मतलब आप ये समझ लीजिए कि ये, ये है क्या, तो इसके अकॉर्डिंग ना पर्यावरण संबंधी जो कानून के संरक्षण है उसके मतलब उसके संरक्षण के लिए इसकी स्थापना की गई थी। पर्यावरण संबंधी कानून के संरक्षण की देखभाल के लिए मतलब ये स्थापना किया गया था। किस चीज़ का? राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण की स्थापना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा रोपण फसल का उदाहरण नहीं है? देखिए केला, चाय, गन्ना, कॉफ़ी, ये सारे रोपण फसल का ही एग्जाम्पल दिया हुआ है, ठीक है, उदाहरण है, ध्यान रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा एक से अधिक आपका सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नल्ला मलाई की पहाड़ी किस राज्य में स्थित है? पूर्वी आंध्र प्रदेश में है। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे सी जो है ये मिसप्रिंट है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, आंध्र प्रदेश में है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि अष्टमुदी झील के बारे में बताना है किस राज्य में स्थित है, तो ध्यान रखिएगा यह केरल के, ऑप्शन नंबर ए आपका हो जाएगा, केरल के कोल्लम जिले में स्थित है, ठीक है। इसकी आठ शाखाएं हैं, इस बात को भी समझ लीजिएगा। और एक बात समझेंगे कि रामसर समझौते, इसके बारे में आपको पीछे वाले वीडियो में बताया गया था रामसर समझौते क्या है। तो रामसर समझौते के द्वारा इसे अंतर्राष्ट्रीय ये महत्व की मतलब आर्द्र भूमि के रूप में घोषित किया जा चुका है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर ए अष्टमुदी झील जो है ये केरल राज्य में है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रोजन के किस समस्थानिक में न्यूट्रॉन नहीं होते हैं? फ्रेंड्स, अगर अभी ने अभी तक आपने प्लेलिस्ट में आकर नहीं देखा है तो आप एक बार ज़रूर चेक कर लीजिएगा अपने सड़सठवीं bpsc और cdpo के लिए काफ़ी सारा Practice Set अपलोड किया जा चुका है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा यहाँ पे, बिल्कुल सही हो जाएगा। कौन सा? प्रोटी प्रोटियम हो जाएगा सही जवाब। ध्यान देंगे, हाइड्रोजन के प्रोटियम जो है ये समस्थानिक में न्यूट्रॉन नहीं होते हैं। अगर हाइड्रोजन के बारे में पूछे कि इसकी खोज कब हुई थी तो 1766 ईस्वी आपको ध्यान रखना है, 1766 में हुआ था। और किसने किया था तो हेनरी कैवेंडिश, नाम आपको जरूर याद होना चाहिए, हेनरी कैवेंडिश ने इसकी खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। कह रहा है कि भूपर्पटी में सर्वाधिक पाए जाना पाए जाने वाला तत्व कौन सा है? ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा ऑक्सीजन। अगर पूछे कितना तो ऑक्सीजन जो है आपका ये 46.8% पाया जाता है। नेक्स्ट आप देख लीजिए यहाँ पे, जैसे आपका दिया हुआ सिलिकॉन के बारे में, सिलिकॉन जो है ये आपका 27.72% पाया जाता है। अगर आपसे फिर पूछ लेता है इसके आ, कैल्शियम के बारे में भी जान लीजिए, कैल्शियम जो है ये बस थ्री दशमलव सिक्स पॉइंट के आसपास रहता है उतना। और कार्बन के बारे में पता ही होगा, बहुत बार बताया जा चुका है, जीरो पॉइंट सिक्स परसेंट होता है। ठीक है, एक बात समझ लेंगे कि वातावरण में क्वेश्चन पूछा जाता है कि वातावरण में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व कौन सा है, तो आपको नाइट्रोजन बताना है। अगर सर्वाधिक मात्रा में पूछेगा तो आपको नाइट्रोजन ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। जबकि ब्रह्मांड में अगर पूछता है तो ब्रह्मांड में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व आपका हाइड्रोजन, ऑप्शन नंबर जो सी है ये आपका हो जाएगा। इस क्वेश्चन में क्या है आपका ऑक्सीजन, ऑप्शन ए सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ सर्वाधिक मजबूत होता है? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा गैफरीन। गैफरीन के बारे में थोड़ा सा आप समझ लीजिए, काफ़ी वीवीआई क्वेश्चन है। गैफरीन जो है ये बहुत मतलब कहिए कि ना केवल बहुत ज़्यादा पतला बल्कि अभी तक का खोजा गया ना पदार्थ में सबसे मजबूत पदार्थ है, ध्यान रखिएगा। इसकी खोज अगर पूछता है तो मैनचेस्टर विश्वविद्यालय में जो काम करने वाले दो वैज्ञानिक थे जिनका कि नाम है, एक का नाम है आंद्रे जिम और दूसरा का नाम था ये कॉन्स्टांटीन करके कुछ नाम है, ध्यान रखिएगा, कॉन्स्टांटीन नोबोसले करके कुछ नाम है उनका, एग्जैक्ट नाम नहीं ध्यान आ रहा है। इन्होंने वर्ष 2004 में इसकी खोज की थी गैफरीन की। ध्यान रखिएगा कि अभी तक का निम्नलिखित में कौन सा पदार्थ अगर पूछ ले सर्वाधिक मजबूत होता है तो गैफरीन, ध्यान रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाइड्रोजन को जलाने से क्या बनेगा? तो सबसे पहले तो ये समझ लीजिए कि हाइड्रोजन जो है बिना हवा की उपस्थिति में नहीं जलता है, पता होना चाहिए। यदि हवा की उपस्थिति में हाइड्रोजन को आप जलाएंगे तो वह ऑक्सीजन के साथ प्रतिक्रिया करके जल का निर्माण करता है, पानी का निर्माण करता है। ऑप्शन नंबर डी आपका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विस्फोटक नहीं है आपको बताना है।
ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे फ्रेंड्स, अगर आपको टाइम ज़्यादा चाहिए होगा तो आप वीडियो को ज़रूर रोक लिया करिएगा। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा नाइट्रोक्लोरोफॉर्म फॉर्म। ध्यान रखेंगे कि नाइट्रोक्लोरोफॉर्म जो है इसका जो प्रयोग है मतलब ये ऑपरेशन के पहले पेशेंट को बेहोश करने के लिए किया जाता है। बाद बाकी आपका जो यहाँ पे है ट्राईनाइट्रोटोल्यून, ट्राईनाइट्रोग्लिसरीन, फिर आपका ट्राईनाइट्रो नाइट्रोफिनॉल, ये सारे जो है ये विस्फोटक पदार्थ हैं, ये ध्यान रखिएगा। बस एक आपका नाइट्रोक्लोरोफॉर्म जो है ये विस्फोटक नहीं है, ये पेशेंट को बेहोश करने के लिए किया जाता है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, कह रहा है कि देखिए वर्ष 2019 और 20 में बताना है कि गेहूं के उत्पादन करने वाले बिहार के तीन शीर्ष जिले जो अवरोही क्रम यानी कि घटते क्रम में है उसके बारे में आपको बताना है। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे रोहतास, मुजफ्फरपुर और सीतामढ़ी, यानी कि बी हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। एक बात समझ लीजिएगा, सर्वाधिक गेहूं अगर पूछे, सबसे ज़्यादा अगर पूछता है कहाँ पर होता है, तो वो आपके बिहार के बेगूसराय में होता है। और अगर सबसे कम उत्पादन करने वाला जिला पूछ लेता है आपसे तो गया ध्यान रखना है, सबसे ज़्यादा बेगूसराय और सबसे कम अगर पूछता है तो गया आपका सही जवाब हो जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार के कितने प्रतिशत आबादी कृषि एवं उसके सहवर्ती क्षेत्रों में संलग्न है? तो देखिए ये जो है 2019-20 का आंकड़ा है, इसके अकॉर्डिंग ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, चौहत्तर परसेंट सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बताना है कि निम्न में उत्पादन के क्रियाशील साधन कौन है? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा बिल्कुल सही, श्रम सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा स्थिर लागत नहीं है? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में किस वर्ष से राष्ट्रीय आय की गणना जीडीपी की जगह जीवीए में बाजार मूल्य पर की जा रही है? तो आपको बताना है किस ईस्वी से। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा 2015 से, ध्यान रखिएगा ये जो है सीएसओ के द्वारा किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बताना है कि राही सरनोबत ने किस स्पर्धा में भारत के लिए स्वर्ण पदक प्राप्त किए? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही जवाब, शूटिंग आपका सही जवाब है। समझेंगे ये भारतीय निशानेबाज राही सरनोबत ने क्रोएशिया के ओसीजेक में जो ये आईएसएसएफ शूटिंग विश्व कप चल रहा था उसमें अगर पूछ लिए कितना तो 25 मीटर वाले में, ध्यान रखिएगा 25 मीटर एयर पिस्टल में स्वर्ण पदक अपने नाम किया, भारत को स्वर्ण पदक इन्होंने दिलाया। तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाट्सएप पेमेंट इंडिया बिजनेस के प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है?
ऑप्शन नंबर आपका डी यहाँ पे सही हो जाएगा, मनीष महात्मेय करके है। उनको व्हाट्सएप पेमेंट इंडिया जो अभी चालू हुआ है नया, उसके बिजनेस के प्रमुख के रूप में इसे नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि भारतीय थल सेना के मित्र शक्ति सैन्य अभ्यास का आठवां संस्करण कहाँ आयोजित किया गया? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही जवाब, अम्पारा, जो कि श्रीलंका में है। वहाँ पर भारतीय थल सेना के जो मित्र शक्ति सैन्य अभ्यास का कौन सा आठवां संस्करण था, ये भी ध्यान रखिएगा। कहाँ पर? तो अम्पारा श्रीलंका में हुआ। ये ध्यान रखिएगा अक्टूबर 2021 में हुआ है, यह भी आपको ध्यान रखना है, अक्टूबर 2021 का ये आपको डेटा बताया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में अगले पाँच वर्षों में राज्य में मूलभूत शिक्षा को बदलने के लिए एस ए एल टी कार्यक्रम शुरू किया गया है, वो कौन सा राज्य है? तो सबसे पहले समझ लीजिए राज्य कौन सा है, आंध्र प्रदेश हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। देखिए सॉल्ट का मतलब क्या होता है, सपोर्टिंग आंध्र लर्निंग ट्रांसफॉर्मेशन, ठीक है। इसका जो एस ए एल टी लिखा है इसका फुल फॉर्म क्या है, सपोर्टिंग आंध्र लर्निंग ट्रांसफॉर्मेशन, इसकी शुरुआत की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कह रहा है कि हाथी मिर्च के लिए किस राज्य को जी I tag प्रदान किया गया है? ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा, मणिपुर को किया गया है। वर्ष 2021 में, वर्ष 2021 में सितंबर माह में हाथी मिर्च और एक है तामेंगलोंग ऑरेंज करके, उसके लिए मणिपुर राज्य को जीआई टैग प्रदान किया गया है। और कुछ जीआई टैग आप समझ लीजिएगा काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जैसे में कि मीठा खीरा है, इसके लिए मीठा खीरा के लिए नागालैंड को यहाँ पे लिखा जा रहा है, देखिएगा मीठा खीरा के लिए यहाँ पे एनजी लिखा जा रहा है, समझ लीजिएगा नागालैंड को मिला है। फिर आपका ये जूडिमा रा, राइस है, ठीक है, जूडिमा राइस करके है, जूडिमा राइस वाइन है, इसके लिए किसको, किस राज्य को, तो असम को, इसके लिए असम को। और जलगांव केला के लिए, केला का नाम है कौन सा, ये जलगांव केला, यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, इसके लिए माफ़ी चाहूँगा, राइटिंग थोड़ा गंदा है। जलगांव केला के लिए राइटिंग गंदा है, बट यहाँ जो बताया जा रहा है बात वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जलगांव केला के लिए महाराष्ट्र राज्य को, ठीक है, महाराष्ट्र राज्य को जीआई टैग प्रदान किया गया है, ठीक है। इन सारे पॉइंट को ध्यान रखिएगा, ये आपके एग्जाम में हो सकता है कि पूछ ही ले। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार का प्रथम ट्रैफिक आईजी किसे बनाया गया है?
ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, एम आर नायक को बिहार के प्रथम ये आईजी के रूप में बनाया गया है। बिहार में जो ट्रैफिक की समस्या है उसके समाधान के लिए सरकार ने पहली बार ट्रैफिक आईजी का जो ये पोस्ट है ये लाया है और एम आर नायक को ट्रैफिक आईजी बनाया गया है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे केंद्रीय जांच ब्यूरो का विशेष निदेशक नियुक्त किया गया है? प्रवीण सिन्हा हो जाएगा। प्रवीण सिन्हा यहाँ पे है, ऑप्शन नंबर जो बी आपका है, शर्मा नहीं सिन्हा होगा। प्रवीण सिन्हा को कैबिनेट की नियुक्ति की नियुक्ति ये समिति के ने केंद्रीय जांच ब्यूरो के विशेष निदेशक के रूप में नियुक्त किया है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, कह रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय क्षुद्रग्रह दिवस किस दिन मनाया जाता है? तीस जून हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सही जवाब। तीस जून को संयुक्त राष्ट्र के द्वारा घोषित किया गया ये दिवस है। हर साल तीस जून को विश्व स्तर पर अंतर्राष्ट्रीय ये क्षुद्रग्रह दिवस मनाया जाता है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, कह रहा है कि राज्य के प्रथम पक्षी महोत्सव का टैगलाइन क्या है, किस जगह पर हुआ है? ये तो पीछे वाले क्लास में आपको बहुत बार बताया जा चुका है, तो समझ लीजिए ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, पक्षी यदि संग है तो जीवन में रंग है। समझेंगे बिहार का प्रथम पक्षी महोत्सव जो ये कलरव का जो आयोजन है ये जनवरी 2021 में जमुई जिले के नागी और जो ये नकटी पक्षी अभ्यारण्य है वहाँ पर किया गया था। तो ऑप्शन ए आपका सही जवाब है। देखते हैं आज का लास्ट क्वेश्चन, कोरोना काल में चुनाव के लिए किस राज्य को चुनाव आयोग ने बेस्ट स्टेट कैटेगरी से यहाँ पे पुरस्कृत किया गया है? तो ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा डी सही जवाब, बिहार को। एक बात समझ लेंगे, बिहार की ये जो सवाल है इससे रिलेटेड कोरोना काल में चुनाव के लिए सबसे अच्छे तरीके से चुनाव कराने के लिए स्टेट कैटेगरी में इसे मतलब बिहार को पुरस्कृत किया गया था। समझेंगे निर्वाचन आयोग से जो ये पुरस्कृत होने वाले अधिकारी हैं बिहार के, अगर डीपली पूछ लेता है तो जो बिहार के एडीजी थे हैं जितेंद्र कुमार, पटना के उस वक्त मतलब जो अभी इलेक्शन हो रहा था उस वक्त के जो डीएम साहब थे वे कौन, रवि कुमार जो हैं उनको मिला है। कैमूर के डीएम डॉक्टर नवल किशोर चौधरी और स्वास्थ्य विभाग के जो प्रधान सचिव है उनका नाम है प्रत्यय अमृत करके, उनको ये मतलब अवार्ड उन्हीं इन्हीं सब लोगों के द्वारा मतलब बिहार को बेस्ट चुनाव करवाने के लिए अवार्ड दिया गया है। तो ऑप्शन आपका यहाँ पे क्या डी हो जाएगा, बिहार सही जवाब। फ्रेंड्स आशा करता हूँ टॉप थर्टी क्वेश्चन और उसके साथ दी गई जो जानकारी है, एक्सप्लेनेशन है, आपको अच्छा लगा होगा। अगर आप सड़सठवीं bpsc की तैयारी कर रहे हैं, cdpo की तैयारी कर रहे हैं, 2022 में होना है, 6 फरवरी को cdpo का फिलहाल डेट दिया गया है, अगर आप उसकी तैयारी कर रहे हैं तो आप ABC ACADEMY के साथ ज़रूर जुड़ जाइए। काफ़ी सारा Practice Set अपलोड किया जो जा चुका है और भी अभी काफ़ी सारा Practice Set अपलोड होगा आपके बिहार स्पेशल से, करंट से, हर एक तरह का टॉपिक आपके लिए प्रोवाइड करवाया जाएगा। ऐसे ही फ्रेंड्स बने रहिए ABC ACADEMY के साथ, अपना प्यार देते रहिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत thanks.